आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Nucellus is not completely consumed and remains inside the seed of. यहाँ पे बोला गया है कि कौन से सीड के अंदर Nucellus जो है वो कम्प्लीटली कंज्यूम नहीं होते हैं। तो जहाँ पे नॉट कम्प्लीटली कंज्यूम होते हैं ऐसे सीड्स को हम लोग नॉन एंडोस्पर्मिक सीड के नाम से जानते हैं। नॉन एंडोस्पर्मिक का मतलब ही होता है कि जिसमें कोई एंडोस्पर्म जो है या फिर Nucellus नहीं रहता है। और एंडोस्पर्म का मतलब अगर बात करें तो ये लोग प्रोवाइड करते हैं nutrition to the growing seed. और जहां ये न्यूट्रिशन प्रेजेंट नहीं होता है ऐसे सीड्स में क्या होता है कि न्यूट्रिशन जो है वो पहले से ही अब्जॉर्ब हो जाता है इनसाइड द सीड, और इसी वजह से बाद में यहाँ पे न्यूट्रिशन नहीं पाया जाता है, जिसकी वजह से नॉन एंडोस्पर्मिक सीड के हिसाब से या फिर नाम से हम इसे जानते हैं। तो चलिए देखते हैं कि यहाँ पे कौन कौन से सीड्स नॉन एंडोस्पर्मिक है और कौन सा एंडोस्पर्मिक है। तो फर्स्ट है मेज। मेज का अगर बात करें तो ये लोग बेसिकली क्या होते हैं, ये लोग नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स होते हैं, क्योंकि इनके सीड के अंदर ही पहले ही एंडोस्पर्म जो है वो एब्जॉर्ब हो जाता है। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि नॉट कंप्लीटली कॉन्ज्यूम्ड, यानी ये सीड्स जो होंगे वो हो जाएंगे एंडोस्पर्मिक सीड्स, जहाँ पे एंडोस्पर्म यानी न्यूट्रिशन जो है वो पाया जाएगा बाद में भी, आफ्टर द सीड फॉर्मेशन या फिर फ्रूट फॉर्मेशन। नेक्स्ट है बार्ले। बार्ले का बात करें तो ये भी नॉन एंडोस्पर्मिक में काउंट होते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी पूरा जो न्यूट्रिशन है वो पहले ही एब्जॉर्ब हो जाता है। नेक्स्ट है जो बीट है, और बीट रूट का बात करें तो ये हो जाते हैं एंडोस्पर्मिक। इसीलिए जब हम लोग बीट को काटते हैं तो वहां से फ्लूइड का अमाउंट जो है वो बहुत ही ज्यादा हाई पाया जाता है, क्योंकि बेसिकली यहाँ पे एंडोस्पर्म जो है ये बाद में भी भरा हुआ रहता है। इसलिए हम यहाँ पे टिक कर लेंगे बीट को, जो कि यहाँ पे सही है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, जहाँ पे पूरा एंडोस्पर्म कंज्यूम नहीं होता है और एंडोस्पर्म बाद में भी पाया जाता है। नेक्स्ट है पीज, जो कि नॉन एंडोस्पर्मिक में ही काउंट होते हैं, क्योंकि इनका भी एंडोस्पर्म जो है वो सीड ही पूरी तरीके से एब्जॉर्ब कर लेता है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन जो है वो हो जाएगा बीट, जो कि थर्ड ऑप्शन है, और उसी को हम यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।